Jain digital Pathshala.
Jain digital Pathshala. छोटा बच्चा किसकी सुनेगा?
श्रुति, क्या बात है? बहुत परेशान दिख रही हो।
क्या बताऊं देशना, आजकल प्रतीक बहुत बिगड़ गया है। हर बात में जिद करता है। कभी चाट, कभी बर्फ का गोला, तो कभी आइसक्रीम खाने की जिद करता है। मोहल्ले के लड़कों को गाली भी देने लगा है। बात तो बिल्कुल नहीं मानता।
श्रुति, मेरा बेटा सुलभ भी ऐसा ही हो गया था। एक दिन मैं मंदिर गई तो वहां पाठशाला चल रही थी। मैं सुलभ को लेकर वहीं बैठ गई। मुझे पाठशाला में बहुत अच्छा लगा। अब तो सुलभ रोज पाठशाला जाने लगा है और जिद भी नहीं करता। पाठशाला के अच्छे वातावरण और संस्कारों ने उसे बचा लिया।
अरे वाह, तब तो मैं भी आज से ही अपने प्रतीक को पाठशाला लेकर जाऊंगी।
प्रतीक प्रतिदिन पाठशाला जाने लगा। उसे वहां बहुत सारी बातें सीखने मिली। अपने आप उसमें परिवर्तन दिखने लगा। अब वह जिद भी नहीं करता था। एक दिन पाठशाला से आने के बाद प्रतीक अपनी मां से बोला।
मम्मी, आज से मैं आलू प्याज नहीं खाऊंगा और पानी भी छान कर पीऊंगा और आज से मैं रात्रि का भोजन भी नहीं करूंगा। बाजार की चाट बंद, आइसक्रीम और बर्फ का गोला भी बंद। और हाँ, पाठशाला में पंडित जी कह रहे थे कि बाजार के केक में अंडा होता है, तो आज से मैं बाजार का केक भी नहीं खाऊंगा।
पर बेटा, ऐसे कैसे नियम ले लिया? तुम्हारी अभी उम्र नहीं है नियम लेने की।
मम्मी, पाप छोड़ने की कोई उम्र होती है क्या? पाप तो पाप है, वो तो हमेशा ही छोड़ने लायक होता है।
अब तुम मुझे सिखाओगे क्या? तुम समझते नहीं हो, नियम समझदारी से लिए जाते हैं। अभी तुम छोटे हो, स्कूल की पिकनिक, दोस्तों की बर्थडे पार्टी में क्या करोगे? और जब तुम बड़े हो जाओगे तो बाहर हॉस्टल में कैसे रहोगे? नौकरी पता नहीं कैसी मिलेगी, फिर तुम कैसे करोगे?
क्या करूंगा ये तो नहीं पता, लेकिन मुझे लगता है कि हमारे वीतराग भगवान ने इन्हें पाप बताया है और सदाचारमय जीवन जीना बताया है, तो हमें उनकी बात माननी चाहिए।
बड़ा पंडितों जैसी बातें कर रहा है। मैंने कह दिया ना, अभी कोई नियम नहीं लेना, बस।
प्रतीक आश्चर्य से मां की ओर देख रहा था। समझ नहीं पा रहा था कि मम्मी की बात मानूं या जिनवाणी मां की।
जय जनेन्द्र। धन्यवाद।